Subscribe करिए डॉक्टर अनुराधा इनके Anuradha's Advanced Ayurveda चैनल को और बेल आइकॉन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं वैद्य Anuradha Sardey. आजकल सुबह का खाना बहुत लोग टिफ़िन में लेते हैं, इसलिए टिफ़िन न्यूट्रिशियस होना बहुत ज़रूरी है। आज हम उसी के कुछ टेक्निक्स जानेंगे। आजकल बच्चों के स्कूल का टाइम बहुत बढ़ गया है। पहले स्कूल का टाइम थोड़ा कम रहता था, लेकिन आजकल फर्स्ट स्टैंडर्ड से ही बच्चे सात बजे स्कूल जाते हैं और तीन या चार बजे स्कूल से आते हैं। इसलिए उनका जो दिन में सबसे इम्पोर्टेंट खाना है, सुबह का खाना, वो उनका टिफ़िन है। इसलिए बहुत बच्चों की मम्मी ये पूछती है कि बच्चों को टिफ़िन में क्या दे जो उनको पूरा न्यूट्रिशन दे, उनकी हेल्थ अच्छी रखे और उनको इंटेलिजेंट बनाए। घर में हम खाना खाते हैं तो हम कम से कम दाल, चावल, सब्जी, रोटी ये चीज़ें खाते हैं, लेकिन बच्चे स्कूल में सिर्फ सब्जी रोटी ले जाते हैं। इसलिए हमें सब्जी को ही इनोवेटिव तरीके से बनाना है जिससे सब्जी से पूरा न्यूट्रिशन मिले। बहुत से बच्चे सिर्फ दो या तीन सब्जी ही खाते हैं, इसलिए उन्हें टिफ़िन में वही सब्जी देते हैं। इस प्रकार से उन्हें पूरा न्यूट्रिशन नहीं मिलता। बच्चों को सभी सब्जियां देना कब शुरू करें, ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। बहुत सी माँ ये सोचती है कि जब बच्चे बड़े हो जाएंगे तो उन्हें सब सब्जियां खाने की आदत हो जाएगी, लेकिन आदत अपने आप नहीं लगती। अच्छे चीज़ों की आदत हमेशा लगानी पड़ती है। और अगर आपको ये लगता है कि बच्चे अभी इंटेलिजेंट बने, अभी अच्छी पढ़ाई करें, तो उन्हें छोटी उम्र में ही पूरा खाना खाने की आदत डालनी चाहिए। इसलिए टिफ़िन में भी उन्हें अलग-अलग सब्जियां दें। ये सब्जियां बनाने के लिए वक्त ज़रूर लगता है, लेकिन अगर बच्चों का डाइट इम्पोर्टेंट है तो उनके लिए टिफ़िन मन लगाकर और थोड़ा टाइम देकर बनाएं। पाँच मिनट में टिफ़िन के लिए क्या बनाएं, ऐसी बहुत सी डिशेस मिलती है, लेकिन ऐसा हमेशा ना करें। और सबसे इम्पोर्टेंट है जो हम बनाते हैं उसकी टेस्ट अच्छी हो, क्योंकि तभी बच्चे उसे ठीक से खाएंगे। और खाने का प्रेजेंटेशन भी अच्छा हो, क्योंकि पहले हम आँखों से देखते हैं तभी अच्छी चीज़ें देखकर खाने की इच्छा होती है। और खाने के क्या रूल्स हैं ये मेरे वीडियोस में ज़रूर देखें।
बच्चे शार्प हो इसलिए उनके डाइट में दाल होना बहुत ज़रूरी है। ये दाल हम उन्हें अलग अलग प्रकार से दे सकते हैं, जैसे बेसन मिलाकर। कुछ सब्जियां ऐसी होती है जिनमें हम बेसन मिलाकर बना सकते हैं, जैसे मेथी का झुणका, पालक का झुणका, पत्ता गोभी की सब्जी बेसन डालकर एक्सेट्रा। दाल भिगोकर, मूंग दाल ये सर्वश्रेष्ठ दाल है, इसे भिगोकर फिर सब्जी में डालें, या चना दाल भी भिगोकर सब्जियों में डालते हैं। दाल की चटनी, मूंग दाल, चना दाल, इनकी चटनी बनाकर सब्जी के साथ टिफ़िन में दे सकते हैं। बेसन का पराठा, आटे में थोड़ा बेसन मिलाकर, थोड़ा ज्वार का आटा, बाजरे का आटा मिलाकर फिर उसके पराठे बनाकर दे सकते हैं। मिश्र धान्य थालीपीठ, गेहूँ, ज्वार, बाजरा, मूंग दाल, चना दाल, इनको थोड़ा सेक ले, इसका आटा बनाकर रखें। इस आटे के थालीपीठ बनाकर दें। बच्चों के साथ साथ बड़े भी इन टेक्निक्स का यूज़ करेंगे तो उन्हें भी बेनिफिट्स मिलेंगे। Thank you.